Suzlon Energy लिमिटेड का आज फिर शेयर रॉकेट हो गया है। शेयर्स में चार परसेंट की तेजी देखने को मिला है। ये इनका दूसरा ट्रेडिंग सेशन है जहां सुजलॉन में लगातार चार परसेंट से ऊपर की तेजी देखने को मिला है। इसके पहले काफी बड़ी गिरावट देखने को मिल चुका है और शेयर्स अभी भी तैंतीस परसेंट तक सस्ता देखने को मिल रहा है। मतलब अभी भी अगर इसमें खरीदारी करते हैं तो तैंतीस परसेंट अपने बावन वीक हाई से ये सस्ता देखने को मिल रहा है। तो क्या वाकई में ये शेयर्स हमें एटी सिक्स रुपीज़ के जो बावन वीक हाई है उसको ब्रेक करेगा? क्या ये शेयर्स एंड में, ये साल के एंड तक क्या ये हंड्रेड रुपीज़ को टच करेगा? क्या इसी तरह से ये शेयर लगातार हमें पाँच परसेंट के सर्किट में देखने को मिलेगा? रिसेंटली में इन्हें बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है जिसके कारण Suzlon Energy फिर से रॉकेट हो गया। इसके पीछे एनटीपीसी की तरफ से काफ़ी बड़ी ऑर्डर्स देखने को मिली है और इसी कारण से Suzlon Energy लिमिटेड का जो मार्केट शेयर है वो फिर से भागता हुआ देखने को मिला। एक समय Suzlon Energy का जो मार्केट शेयर था या मार्केट कैप जो था एक लाख करोड़ के पार हो चुका था, लेकिन जब से इसमें गिरावट आई है काफ़ी बड़ी करेक्शन आ चुकी है। ये शेयर फिर से अभी एट्टी थाउजेंड के लेवल पर हमें देखने को मिल रहा है। तो क्या वाकई में फिर से शेयर एक लाख करोड़ पार होने वाला है? हम बात करने वाले इस वीडियो में और समझने वाले हैं कि Suzlon Energy लिमिटेड में आगे और हमें कितने दिन तक तेजी ऐसे ही देखने को मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारी टीम को अप्रिशिएट करना चाहते हैं ऐसे क्वालिटी कंटेंट वीडियो के लिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसे हमारे वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा।
Suzlon शेयर का।
आज वॉल्यूम हमें कमाल करता हुआ देखने को मिल रहा था। लगभग आज ग्यारह करोड़ के आसपास वॉल्यूम ट्रेड होते हुए देखने को मिले। सबसे वॉल्यूम के मामले में सबसे आगे में हमें देखने को मिल रहे थे। यही नहीं दोस्तों, कंपनी में लगभग seventy thousand five hundred eighty four crore का ट्रेडिंग होता हुआ देखने को मिला है। तो लगातार बड़े बड़े कैश फ्लो जो है वो हमें इनफ्लो देखने को मिल रहा है बड़े बड़े म्यूचुअल फंड, बड़े बड़े एफ आई की तरफ से, और इस कारण से आज चार परसेंट की तेजी भी देखने को मिला है। कंपनी का जो मार्केट कैप है काफ़ी बड़ी गिरावट आ चुकी है, इसके पहले मैंने ही बताया। और इनका जो पी रेशियो है अभी भी काफ़ी ज़्यादा हाई है, टू सेवेंटी का पी रेशियो अभी भी दिखा रहा है, जो कि ऑन एवरेज से काफ़ी ज़्यादा हाई हो सकता है। मे बी अगर करेक्शन आया है जिस तरह से, उस हिसाब से अभी अपडेट नहीं किया गया हो, तो जैसे ही अपडेट किया जाएगा लगभग हमें पचास साठ के आसपास हमें इनका पी रेशियो देखना चाहिए, जिस तरह से इनका सेक्टोरियल अगर हम बात करेंगे। कंपनी के आर ओ ई काफ़ी रिटर्न खराब देखने को मिले हैं। वहीं दोस्तों ईपीएस की बात करेंगे तो अभी भी हमें पॉइंट में देखने को मिल रहा है और कंपनी ने अभी तक डिविडेंड कुछ भी नहीं दिया। लेकिन दोस्तों सबसे अच्छी बात, कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो पॉजिटिव में है। तिरासी करोड़ के आसपास हमें नेट प्रॉफिट भी देखने को मिल रहा है। कंपनी की अगर हम बात करेंगे, प्राइस का analysis करेंगे तो कंपनी के एक महीने के अंदर शेयर्स में तेईस परसेंट की गिरावट देखने को मिला है। कंपनी के अगर तीन महीने की बात करेंगे तो छब्बीस परसेंट तक शेयर्स में हमें टूटता हुआ देखने को मिला है। लेकिन दोस्तों खत्म यही नहीं होता है Suzlon Energy का। छह महीने की बात करेंगे तो शेयर्स ने इकतालीस परसेंट का रिटर्न दिया है। वहीं अगर एक साल की बात करेंगे तो चालीस परसेंट का रिटर्न है और तीन साल की बात करेंगे तो शेयर्स में एक सौ सात परसेंट का रिटर्न देखने को मिल रहा है। लेकिन ये जो डाटा है लगातार जो गिरावट देखने को मिला, ये जो डाटा हमें वही शो करा। लेकिन एक्चुअली में आज से एक साल पहले शेयर्स का जो भाव था वो पाँच से सात रुपीस के आसपास था और लगभग 1600 परसेंट का रिटर्न दे चुकी है अभी तक ये शेयर अपने इन्वेस्टरों को। और ये पॉसिबल हो पाया है सिर्फ क्योंकि इनको जो लगातार जो प्रोजेक्ट मिले हैं ये एक साल में, ये शेयर्स अपनी डेप्ट को भी चुका दी है, लगभग डेप्ट इनका जीरो हो चुका है। यही नहीं दोस्तों, इनको रिसेंटली में दो बड़े प्रोजेक्ट देखने को मिल रहे हैं जो कि एनटीपीसी ग्रीन की तरफ से इनको प्रोजेक्ट मिला है। और जिस तरह से पूरे ग्लोबली इंडिया में दोस्तों अदर्स कंट्रीज में भी renewable energy को जिस तरह से फोकस में लिया गया है, काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो रहा है सुजलॉन को, क्योंकि जितनी भी कंपनीज है green energy को रिलेटेड वो कंपनी अभी रिसेंटली में लिस्ट हो रही है। जैसे रिसेंटली में आपने सुना होगा एक में का सोलर, फिर अभी एनटीपीसी green energy लिस्ट हो रही है, फिर वराडे एनर्जी हुई थी। इसी तरह से Suzlon Energy 1990 के दशक का ये शेयर्स है। और तो सोच सकते हैं दोस्तों उनको कितना बेनिफिट मिल रहा हो, कितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा, और इसलिए जिस तरह से बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट है वो इन्हीं को मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। तो मे बी चांसेस और भी बढ़ जाता है कि शेयर्स बहुत ही जल्द हंड्रेड रुपीज़ को टच करेगा, क्योंकि जो मार्केट का भी सेंटीमेंट है वो काफ़ी निगेटिव है, जिस कारण से सारे शेयर्स में ही गिरावट देखने को मिल रही है। बहुत से ऐसे शेयर है जो फोर्टी से फिफ्टी परसेंट तक हमें माइनस में जाते हुए देखने को मिल चुके हैं। तो ये कारण है जो लगातार सुजलॉन में भी गिरावट देखने को मिला है। लेकिन जैसे ही मार्केट कवर अप करता है Suzlon Energy भी अपने पुराने प्राइस पे आ जाएगी। यानी दोस्तों हंड्रेड रुपीज़ को भी ये शेयर बहुत ही जल्द टच कर लेगी। कंपनी के अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर बात करेंगे तो शेयर्स का जो प्रोमोटर्स का होल्डिंग है वो अभी भी थर्टीन परसेंट पे देखने को मिल रहा है। यही नहीं दोस्तों, जो लगातार एफ आई है वो उनका खरीदारी बढ़ता हुआ देखने को मिला है। ट्वेंटी थ्री परसेंट का एफ आई की होल्डिंग है, जहां डी आई काफ़ी कम खरीदारी की है, अभी तक फोर परसेंट का ही होल्डिंग देखने को मिल रहा है। सबसे अच्छी बात तो ये है दोस्तों कि जो प्रोमोटर्स का जो पहले होल्डिंग्स था Suzlon Energy का, वो हमें प्लेजेस में देखने को मिलते थे, मतलब लोन में देखने को मिलते थे, जितने भी शेयर्स थे उनकी गिरवी में थे। लेकिन अभी हमें जीरो परसेंट प्लेजेस में देखने को मिल रहे, सारे कंपनी के ऊपर जितने भी प्लेजेस थे वो खत्म हो चुके हैं। तो एक तरह से यहाँ से आप समझ सकते हैं कंपनीज का जो डेप्ट है वो भी खत्म हो चुका है। कंपनीज की अगर हम बात करेंगे तो बहुत सारे ऐसे प्रोमोटर्स हैं जो कि जाने माने बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउसेस हैं, जैसे कि टंटी होल्डिंग्स प्राइवेट लिमिटेड, एक है रम भाई ओका भाई, फिर है बेलग्रेव इन्वेस्टमेंट, फिर कैनन रिलेटरी, H S B C multi cap fund है, आदित्य थर्मल है, वैनगार्ड टोटल्स है, ऐसे बहुत सारी प्रोमोटर्स का होल्डिंग है जो कि काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनीज है दोस्तों। और ये आज से नहीं, ये काफ़ी पहले से इन्होंने अपने होल्डिंग्स को बरकरार रखा है। तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो स्पेशल्स होगा ही इसमें जरूर। अगर कंपनीज की एफ आई की अगर हम हिस्टोरिकल देखेंगे तो कंपनीज का जून 2023 से लगातार शेयर्स में हमें इंक्रीमेंट देखने को मिला है और सितंबर 2024 तक ये 24% हो गया, जो कि आज से एक साल पहले कंपनी के में एफ आई की होल्डिंग सिक्स परसेंट के आसपास थी। तो काफ़ी बेहतरीन हमें इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। वहीं म्यूचुअल फंड भी लगातार हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। जून 2023 में जो कंपनीज का म्यूचुअल फंड का जो होल्डिंग था लगभग 0.5% के आसपास था, जो कि अभी बढ़कर 4% से ज़्यादा हो चुका है।
आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं जून 2023 में जो प्रोमोटर्स की जो होल्डिंग थी, यहाँ पे आप रेड लाइन देख रहे होंगे, ये प्लेजेस थी, मतलब जो प्रोमोटर्स थे उनकी जितनी भी शेयर्स थी सारे लोन्स में थी। और अभी अगर देखोगे सितंबर 2024 का, तो आज भी शेयर्स उतना ही है, लेकिन कंपनीज की जो प्लेजेस थी वो हट चुकी है। तो ये एक भी कारण है जिस कारण से शेयर्स जो प्रोमोटर्स की होल्डिंग्स वो बढ़ी नहीं है। उन्होंने अपनी होल्डिंग्स जो लोन्स भी थी उसे पहले छुड़ाया है। अब एक साल, जैसे एक साल के अंदर उन्होंने जितनी भी प्लेजेस थी उन्हें हटा दिया है। अब जाकर वो प्लेजेस को हटाने के बाद अब शेयर्स भी अपनी इंक्रीमेंट बढ़ाएंगे, क्योंकि जो प्लेजेस थी अगर आप यहाँ देखोगे तो 80% के आसपास आपको प्लेजेस देखने को मिल रहे होंगे यहाँ पे। तो कंपनी इस कारण से प्रोमोटर्स की होल्डिंग नहीं बढ़ रही है। लेकिन म्यूचुअल फंड बात करेंगे, एफ I की बात करेंगे तो लगातार हमें बढ़ता हुआ देखने को मिला है और प्रोमोटर्स भी अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। लेकिन जो पहले पुराने प्लेजेस थे उनको हटाने के बाद अब ये इंक्रीमेंट धीरे धीरे करेंगे तो मे भी चांसेस है दोस्तों कि बहुत ही जल्द प्रोमोटर्स की जो होल्डिंग बढ़ेगी तो शेयर्स की प्राइसेस भी भागती हुई देखने को मिलेगी। और हो सकता है 2024 के एंड तक एक बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है जो कि मिलने वाला Suzlon Energy लिमिटेड को, तो वहाँ से चांसेस थोड़ा और भी बढ़ जाता है Suzlon Energy का हंड्रेड रुपीज़ को टच करने का। कंपनीज में हमने सारे फंडामेंटल्स देख लिए हैं और कंपनी का जो फंडामेंटल्स है काफ़ी हमें अच्छा देखने को मिल रहा है। अब कंपनी की कुछ रेसिस्टेंस और सपोर्ट लेवल है उसे हम देखते हैं। कम, जो कंपनी का अगर हम बात करेंगे, पहला जो रेसिस्टेंस लेवल है वो फिफ्टी सेवन रुपीज़ का, जैसे ही वो क्रॉस कर चुकी है। दूसरा जो रेसिस्टेंस लेवल है वो 58 का, उसे भी क्रॉस कर चुकी है और आज हमें फिफ्टी नाइन रुपीज़ के आसपास क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। और थर्ड वन जो इनका रेसिस्टेंस है वो लगभग 60.84 है, जो कि हमें लगता है कि कल भी उसे क्रॉस कर जाएगी। और इनका जो अगला जो रेसिस्टेंस लेवल होगा वो होगा 64 का, जो मेन इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस लेवल माना जा रहा है। कंपनी की अगर सपोर्ट की बात करेंगे तो पहला जो सपोर्ट था फिफ्टी फोर रुपीज़ का, दूसरा जो सपोर्ट है फिफ्टी टू रुपीज़ का और तीसरा जो सपोर्ट है फिफ्टी वन रुपीज़ का। थर्ड वन जो हमें सपोर्ट देखने को मिल रहा है फिफ्टी वन रुपीज़ का, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इसे कंपनी को देखेंगे तो जो गिरावट आई थी वो 51 से ज़्यादा देर तक हमें नीचे देखने को नहीं मिल रहा था। कंपनी के अगर टेक्निकल इंडिकेटर्स की बात करेंगे तो जो आरएसआई लेवल है वो 32 पे है, मतलब कि ओवर बाउट हमें देखने में, सॉरी ओवर सेलिंग हमें देखने को मिल रहा है, मतलब कंपनी में अब खरीदारी आने की चांसेस बढ़ जाएगी। कंपनी के अगर एमएससीडी बात करें तो माइनस फोर देखने को मिल रहा है। कंपनी के कमोडिटी चैनल इंडेक्स की बात करेंगे तो माइनस दो सौ एक देखने को मिल रहा है, जहां कंपनी का एडीएस हमें 19 में देखने को मिल रहा है और विलियम परसेंटेज माइनस एटी थ्री। तो ओवरऑल हमें सारे टेक्निकल इंडिकेटर अब ये शो कर रही है कि कंपनीज में अब बाईस होने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है। कंपनी के अगर ई एम ए और एस एम ए देखेंगे तो बुलिश जो है वो चार है और बियरिश हम देखेंगे तो बारह है, मतलब अभी भी बियरिश हमें मोड में देखने को मिल रही है, लेकिन फिलहाल अभी सुजलॉन में तेजी जारी है।
और ये जो बेयरिश देखने को मिल रहा है इसके पीछे का रीजन है जो मैंने आपको बताया कि मार्केट में जो सेंटीमेंट बना है वो काफ़ी निगेटिव है, तो इस कारण से वो बेयरिश मोड में देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या लगता है Suzlon Energy में कहाँ तक हमें तेजी देखने को मिलेगा और आपके तरफ से क्या टारगेट रहेगा, ये भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जिनके पास जितना भी शेयर्स है वो भी कमेंट करें और कितने प्राइसेस पे हैं वो तो ज़रूर कमेंट करेंगे, क्योंकि इससे मालूम चलेगा कि ऑन एवरेज कितने लोगों के पास Suzlon Energy लिमिटेड कितने प्राइसेस पे हमें देखने को मिल रहा है। तो इससे अच्छा मालूम चल सकेगा कि शेयर्स को कहाँ तक हमें एवरेज लेना चाहिए और कहाँ तक हमें स्टॉपेज ले लेना चाहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके इस लाइक से हमारे और हमारी टीम को मोटिवेशन मिलता है कि हम और भी ऐसे क्वालिटी कंटेंट वीडियो आपके लिए बनाएं जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हो। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके इस सब्सक्राइब से आप ही को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। Thank you.